तो बच्चो आपके सामने है यह ब्लूप्रिंट जिसकी वीडियो मैंने आपके लिए पहले भी बना रखी है यह फिर से बना रहा हूँ क्योंकि आप अभी समझ नहीं पा रहे हो ब्लूप्रिंट को देखो आपको ना कॉश्चन वेपर आएगा एक्जाम में ठीक है जिसको प्रेशन पत्र बोलते हो उसको आप सॉल्व करेंगे कब एक्जाम के टाइम में उससे पहले आता आपको ब्लूप्रिंट ब्लूप्रिंट को सॉल्व करेंगे अभी के अभी ब्लूप्रिंट अगर सॉल्व हो गया तो आपका 50% एक्जाम समझ लो अभी का अभी ही हो गया तो इसलिए कोशिश करो, blueprint जो है, उसको अच्छे से समझो, ठीक है, तो मैं आपको समझा रहा हूँ ये blueprint, एक एक चीज़ दिखाऊंगा, आपको बुक पे भी ले जाऊंगा, जैसे ये बुक के कुछ question है, वो आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है, ऐसे ही बहुत सारे questions हैं, पहले हमने, unseen passage, ठीक है, इसमें एक example देता हूँ आपको, मालो ये एक water of glass है, है ना, जिसमें सर, जो रोज इसमें क्या करते हैं, आपको पानी डालते हुए दिखाते हैं, है ना, पानी डालते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, सर हर दिन इसमें बोटल में पानी लेकर के इस glass में डालते हैं, आप देखते हो हर दिन, ये हो गया scene, जो जीजा आपने देखी हुई है, यहना, आपको आप क्या हो जाता है, एक दिन glass दे दिया जाता है, और साथ में cold drink की bottle दे दी जाती है, cold drink की bottle इससे पहले तो देखी नहीं थी, अब आप क्या कर रहे हो, इसमें आपको कहा जाता है कि इसमें भरो, तो आप इस cold drink की bottle को इसमें भरते हो, तो आपने ये भरना जो है, पहले से सीख रखा है, आप आपको एक task दिया गया है, इसको आप कर रहे हो, तो वैसे ही यह आप पठिता अबोधनम, आप पठिता अबोधनम क्या होता है, जो आपने पहले नहीं पढ़ा था, जो पहले नहीं देखा था, लेकिन वैसा ही आपने कुछ और पढ़ा था, उसको आपने अब solve करना है, यह पांच marks का होगा, किद्रे marks का, पांच marks, इसमें एक पदेना का मंदल हो गया, one word, ठीक है, one word question आएंगे इसमें, इसी में से पूछी जाए इसमें आपने full sentence जवाब देना है, यह आपको सिखा रखा होता है class में, full sentence जवाब देना है, एक वाक्य में आपने इसको जवाब देना है, एक रहता है, एक करेंगे आप तो दो marks मिल जाएंगे, अब भाशी कारे में आप बिलोम शब्द पूछे जाते हैं इसमें, कहां से पूछे जाएंगे, यह जो unseen passage है, उसमें से पूछे जाएंगे, विलोम क्या होते हैं, आप पोजिट, आप पोजिट होते हैं, ठीक है, यह समत पता है न, अगर आपको कोई पूछ ले कि बताओ, सुक का आपोजिट क्या होगा, तो आप को कोई पूछ ले कि बताओ, डे का आपोजिट क्या होगा, तो आप बता दोगे न, नाइट होगा, है न, यही चीज संस्कृत में पूछी जाएगी, तो आपको पूछी कहां से जाएगी, इस वाले passage में से पूछी जाएगी, और दूसरा विवक्ती पूछी जाएगी, मानलो आप से पूछ ली जाता, आपने पढ़ाई नहीं है, यह बाहर से आएगा, ठीक है, आउट अफ स्लेबस आएगा, मतलब अनसीन पैसे जाएगा, एक ऐसा टास्क दिया गया है, जो आपने क्लास में किसी दूसरे तरिके से पढ़ा था, अब आपको यहां पर अलग तरिके से पूछा जा रहा है, ठी आत्मक को कहते हैं, क्रियेटिव, क्रियेटिव, क्रियेटिव राइटिंग है, क्रियेटिव राइटिंग में क्या होता है, देखो यहां पर आपको चितर आता है, चितर का आपने वर्नन करना है, चितर का क्या करना है, मैंने आपको बताया था, लेकिन यहां फिर से मैं आपको बता देता हूँ, यह गर है मालो, गर के पीछे में ऐसे माउंटन है, और यहां लिखा हुए ग्रिहम, इसके उपर लिखा हुए ग्रिहम, फिर पास में से एक नदी बह रही है, और इसमें व्रिक्ष भी हैं, यह एक पिक्चर आ जाती है आपको मालो, अब कुछ वहां मालो, इसमीं अपको आपको कहाँ करोु, इसके व्रिक्षाह, फिर लिखना आना चाहिए, कौनसी असमीं चित्र है, इसमीं मने आप स्क्सकते हैं, अब डैश अस्ति लिख सकते हूँ, इस चित्र में क्या है? ग्रिहम अस्ति, इस तरह से अस्मिन चित्रे वरिक्षा हा, वरिक्षा के लिए अस्ति नहीं होगा, संति होगा, क्या होगा? संति, इसमें वरिक्ष है, नदी अस्ति, परवताह संति, इस तरह से आप इसको वर्नन कर लेंगे, चित्र को कहते हैं पिक्चर, चित्र क्या होती है पिक्चर है ना? पिक्चर हो गई वर्नन क्या हो गई? describe describe the picture इन संस्क्रिट ठीक है? तो संस्क्रिट में describe करने के लिए आपको ये दो वर्ड तो आने ही चाहिए असमिनचित्रे उसके बाद आप सीख रहे होंगे अगर आपने नहीं और भी अच्छा से सीखना है तो इस चैनल पे ना मैंने वीडियो बना रखी है पिक्चर वाली उनको देखो तो उनमें सिर्फ पिक्चर को ही आप अच्छे सीख लेंगे देखो ये पिक्चर जो है नॉर्मल नहीं है पांच नमबर देखे जाए आपको तो इस पिक्चर को आपने अच्छे समझेगे अब है उसके बाद वाक्य रचना या कथा पूर्ति ये जो वाक्य रचना वाला मतलब एक कथा लिखी होगी ऐसे मतलब अगर मैं हिंदी में लिखूं तो ऐसा लिखूं एक जंगल में एक जंगल में डैश रहता था ठीक है ऐसे ये कथा है तो आपको आपको पता होना जी कहानी किसकी हो रही है आप शेर लिख सकते हैं शेर रहता था पूरी कहानी होगी तो आपने बरना है अगर कता पूरती है तो कुछ क्या है वो मैं आपको अभी बताता हूँ ठीक है बुक में से ले जा करके बताऊंगा को क्या सकता है उसके बाद है आपको समानार्थक पदाएंगे विलोम पदाएंगे निर्देशानुसार परिवरतनम गूर्द विवक्ति पदाएंगे इसमें भी सेम चीज रहेगी इसमें से तीन तरह की चीज आएंगी एक तो आएगा गद्यांश गद्यांश में असटोरी आ श्यति है ना ये बदला ये question है आपकी बुक में बताता हूँ उसके बाद श्लोक को क्या इंशों को मिलाओ रिक्स्थान पूरे करो आम अत्वा ना मतलब टिक अत्वा क्रॉस है ना वरनस और योजनम तो वरनस और योजनम से ही शुरू करते हैं चलिए ये आपकी बुक में lesson number one में question number two है वरनस और योजनम ठीक है इसमें आपको ये वाले अच्छे से learn करके आना है ठीक है ये आपको वरनस और योजनम करना आने चाहिए मतलब वरनों को जोड़के लिखना आना चाहिए ठीक है ये लिखा सा आउ चाहिए का अहा तो सा में जब हम लोग आउ मिला देते हैं तो क्या बन जाएगा साउ है ना क्या बन जाएगा साउ तो इसके उत्तर आपने कर रख्योंगे नहीं कियें तो यहां देखो नीचे में लिख बताये हुए है अब आपको यहां पूरा पद लिखा हुआ दिखेगा जिसको शब्द कहते हैं अब इसको आपने जैसे यहां इन्होंने करके दिखाया है इसका वर्ण विखेद करके आपने दिखाना है दो चीजे होती है एक होता है वर्ण संयोजन एक होता है वर्ण विखेद वर्ण संयोजन होता है जिसमें वर्णों को जोड़ा जाता है वर्ण विखेद होता है जिसमें वर्णों को अलग-अलग करके लिखा जाता है यहां आपने कलास में सीखा होगा यहां इसके नीचे म पॉस करके अगर आपको उत्तर सही से मिलाने है अपनी बुक में तो आप मिला सकते हैं ठीक है अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके बाद वाली पिक्चर जो हमारे blueprint के according ही मैंने ले रखी है मैं आपको एक एक पिक्चर दिखाऊंगा तो यह सारी exam में आने वाली पिक्चर से ठीक है क्या है next next देखिए इसको मैंने डण किया अब मैं next पिक्चर दिखाता हूँ यह है हमारी ठीक है इसमें क्या है रिक्त स्थान बरने वाला एक question था ना blueprint में blueprint में question था जिसमें यह लिखा था कि रिक्स्थान भरो क्या भरो रिक्स्थान मैं फिर से दिखा देता हूँ अगर आपको फिर से देखना तो चलो दिखाता हूँ ब्लूप्रिंट में लिखा हुआ है यह लिखा है रिक्स्थान आनी पूरयत है ना यह question है कितने marks का दो marks का ऐसे और भी वह सारे question सब देखो गया आप देखो इसमें लिखा चशका चशका अब आपको यहां यहां बरना है इसको देखकर के है ना जैसे इस चशका को देखके बली वर्दो बर दिया चशका को देखके क्या बरना है यह आपने book में कर रखा है तो इस question को अच्छे से learn कर लो यह है कहांबर मैं आपको बता देता हूं lesson number one में है question ठीक है clear lesson number one में है आप इसको अच्छे से learn करो ठीК है अपिर से बता देता हूं थोड़ा सा चलो देख लो चशका, चशको, चशका, बली वर्दा, बली वर्दो, बली वर्दा, शुनका, शुनकव, शुनका, स्पैलिंग लिखना आना चाहिए आपको, जैसे यहाँ शुनकव का स्पैलिंग, शुनका, और शुनकव हो जाएगा, वैसे यहाँ पर शुनकाह हो जाएगा, वैसे यहाँ आएगा अब कुछ और भी हैं जैसे मैंने आपको कहा था कि वाक्य रचना का कुश्चन आएगा वाक्य रचिये तो यहां कुछ शब्द हैं गजाहा नृत्यनती सिंगो गायती गायका पठता बालको चलनती ऐसे रैंडमली वर्ड दियोंगे इनको आपने क्या करना है इनको जोड़ करके वाक्य बनाने तो देखो पहला वाक्य बन गया गजहा चलनती एक वाक्य सिंगो गर्चता दो वाक्य गायका गायती तीन वाक्य बालको पठता चार वाक्य मैंईुराह नित्यनती ये पांच वाक्य ये वी लैस नबर वन में ही है यहां आप जाएगे और डिशाह, फलंती आएगा, सिंगव, गर्जताह आएगा, वानराह, खादती आएगा, अश्वा, धावती आएगा, इस तरह से ये वाला आपका हो जाएगा, पूरा, ये भी रिक्स्तान वाला क्वेशन है, ये भी इंपोर्टन है, सब इंपोर्टन है जो भी है, उसके बाद लेसन नमबर टू में जो भी आयेगा लेसन नमबर टू से ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग, ब्लूप्रिंट के अनुसार उसको मैं दिखा रहा हूँ आपको देखो यहां पर वर्न संजोजन आया हुआ है जैसे हमने पहले लेसन में देखा वर्न संजोजन अब आपको किस लेसन में आएगा इस तरह से यहां क्या बन जाएगा स्थालिका बन जाएगा आपने कर लिखा होगा मैं ज्यादा लंबा नहीं बढ़ाऊंगा ना वीडियो तो मैं सिर्फ आपको यह बता दे रहा हूं कि आपको यहां यहां से पढ़ना है ठीके अब हमने यह कर लिया अब बढ़ते हैं आगे प्लस आ प्लस टा प्लस आ फिर प्लस का प्लस ए हलंद का द्यान रखना हलंद मतलब यह जो नीचे चिन होता ना इसका द्यान रखना हलंद का अच्छे से द्यान रखना तो यह सब उत्तर हैं यह देखो नीचे में सब उत्तर लिख रखें इनको आप अप अच्छे से अब बढ़ते हैं अगे अब इसी लेसन में ये रिक्स्थान वाला इसमें भी एक क्वेशन है सेम टू सेम जैसा फर्स लेसन में था बस फर्क है कि यहां इस तर लिंग है वहां पर पुलिंग था अब यह लता लते लता हा लिखा है तो गीता क्या जाएगा गीते यहां क्या जाएगा गीता हा जाएगा है न वैसे ही पेटिका पेटिके पेटिका हा कटवा कटवे कटवे कटवा साथे ताहा ठीक है यहां उत्तर लिखें नीचे में ठीक है इस तरह से आप क्या कीजी इसको लर्न कर लिए यहां वाके वरने के लिए आया बाके पूरा करो यह आ सकता है अपको इसमें आपके डेश चरता इंदोनों में से क्या हैगा यह बताना है तो क्या चरता आजे चरता आन्या नहीं नीचे में आसूर क्या हो सकता है इन सब पूसी तरह से कोछ्चन नंबर आठ है इसमें करत्री बद किया बदों को चुंक्रिक क्थान बरने आपने तो यहां सोम्या, नित्यती, चटके, भिहरताह, बालिके, गायताह, चात्रह, लिखंती, जनाह, पश्यंती इस तरह से इन सब के उत्तरा जाएंगे सैवन्थ और एट्थ क्वेश्चन आपको यहां से भी करना है ठीक है? अब चलिए, आगे बढ़ते हैं यह भी आपका लेसन नंबर टू का ही, यह सैवन्थ और एट्थ क्वेश्चन है वहां जाके आप इसको भी अच्छे से लॉन करो अब लगवक फास्ट और सैकंड मैंसे जो जो आएगा फास्ट और सैकंड लेसन मैंसे वो मैंने आपको बता दिया आप बढ़ते हैं, अब एक कोशन है जिसमें आपको आ रखा है कि शलोको के अंशो को जोड़िए तो उसमें एक कोशन यह भी है, जिसमें आपने शलोक के अंशो को जोड़िए तस्मात, प्रियम वक्तब्यम, वचने का दरिदरता इस तरह से लिख देना है यहां अगर एक नमबर है तो यहां एक नमबर इसके साथ हो जाएगा गच्छन पीपी लिको हो याती योजनाना शतान ये पी यहां दो हो जाएगा ठीक है इस तरह से इनको मैच करना आपको सीखा हुआ है अपने क्लास में तो जो श्लोकूं वाला पार्ट है आपको उसको निकालो और उसमें इस तरह शाथ saben program कर लो ठीक है अभी के अभी ये काम करना है तो आपका जो ब्लूपरिंट है वो वो सॉल्ड वो जाएगा blueprint को भी तो solve करना होता ना blueprint को solve कर लोगे तो आपका exam हो जाएगा उसके बाद इसी पार्ट में एक आम अथ्वा ना वाला question है जो कि हमारे blueprint में है तो काका कृष्णा ना भवती ऐसा यहां लिखा हुआ है कि काववा काला नहीं होता है यह आम अथ्वा ना हमने पड़ा हुआ है तो यह ना है तो यह गलत है तो गलत के लिए ना लिखा जाता है असमा भी प्रियम वक्तव्यम आम पसंत समय पिका को वेदा भवती आम फिर उसी तरह से ना फिर उस तरह से आम यहां सही यह आम और ना वाला question है इसको भी आप कर लीजिए ठीक है आप बढ़ते हैं आगे यहां कुछ लिखा हुआ है इसी पार्ट में कि समाना आर्थक जो पद हैं उनको चुनकर के लिखना है समाना आर्थक होते हैं similar meaning बताने वाले हैं तो similar meaning बताने वाले कुछ शब्द हैं यह समाना आर्थी हैं similar meaning बताने वाले दूसरे शब्द हैं ना यह भी आपको इसी पार्ट से करना है ठीक है अब बढ़ते हैं हम लोग आगे यह देखिए यहां पर विलोम शब्द वाला question भी है इसी पार्ट में तो सार्थका के लिए विलोम क्या होगा निरर्थ कहा यहां अगर आप ध्यान से देगें यहां कहा है यहां पर भी कहा है ठीक है यहां कृष्णा है कृष्णा के लिए सीधा ही होगा श्वेता अनुक्तम यहां तम है यहां पर तम है गच्छती और यहां पर भी गच्छती है प्रियम है यहां प्रियम हे यह बिल्कुल उजी है तो इस विलॉम बले क्वेशन को भी आप कर लो विलॉम का मदनल होता है अपोजिट ठीक है अपोजिट वर्ट्स के लिए आको यह आएगा यह आपने खुद करना है ठीक है यह आपने कर रहा है मैंने करवाया भी है इसी lesson में था आप बढ़ेंगे आगे कुछ और भी question है जैसे यहां लिखा हुआ है कि जैसा निर्देश दिया जाता है जैसे आपको कहा गया है वैसा आप करो यहां लिखा है कि आहम क्रिडामी इसको बहुवचन में लिखो तो क्या जाएगा यूयम पठता यूवाम गच्छता इसको एक वचन में लिखो त्वम गच्छसी अस्मा कम पुस्तकानी इसको एक वचन में लिखो मम पुस्तकम उसे तरह से तवगरी हम इसको दी वचन में लिखो यूवईयो हगरी है ठीक ये क्वचन भी बहुत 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 इंपोर्टन ए इसको आप याद कर लो उसी तरह से कोष्टकात उचितम शब्दूम जिकतर रिक्स्तान नहीं जो रिक्स्तान वाले जो भी क्वचन है ये सारे एक की जगा आप तैयारी करके रखिए रिक्स्तान वाले सभी question आएंगे जो भी हमारे syllabus में part है वो वाले है syllabus में क्या है first or second lesson है उसके बाद कहां से लेके कहां तक है यह आपको blueprint में देखो यहां साफ साफ लिखा हुआ है नीचे में कहां लिखा हुआ है यह देखो blueprint में लिखा हुआ है कि first or second chapter है और term 2 का chapter 8 से लेके chapter 14 तक है 8 to 14 chapter तक ठीक है यह समझ में आगया ठीक अब यह रिक्स्तान जो है यह भी आपको अच्छे से कर लेने है यहां नीचे में answer दे रखे हैं इन रिक्स्तानों को भी अच्छे से कर लो अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं एक नया question यह देखो यह है वाक्य बनाने वाला question ठीक है यह हमारे blueprint में लिखा हुआ है कि आप वाक्य बनाए कहां लिखा हुआ है मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ रचनात्मक लेकनम है देखो यह कहां गया रचनात्मक लेकनम हाँ यह देखो न लिखा है वाक्य रचना तो वाक्य रचना आपको इस प्रकार से करना आनी चाहिए यहाँ पर देखो आपके लिए फास्ट रो, सैकंड रो और थार्ड रो, तीन तीन रो हैं तीनों को मिलाएंगे एक सही वाला वाक्य बन जाए यह से लिखा यूयम शिक्षिकाम नमस्यता यूयम शिक्षिकाम और नमस्यता इस तरह से एक वाक्य हो गया यूयम शिक्षिकाम नमस्यता वयम चित्रानी रचयामा कहां गया चित्रानी यह आगया चित्रानी और ये आगे रचेयामा वहीं जित्रन रचेयामा युवाम कथाम कथाईश्य था इस तरह से आप इस वले कोश्चन को भी अपनी बुक में देखो और इसको भी लर्न कर लो वहीं इंप्रोरटन कूस्चन है खेक है अब वड़ते आगे और जानते हैं कुछ और कुस्चन जो एकजाम में आ रहे हैं और वो ये है तिक है उचित बद ही sitten RUS मानः करना आपना आपने है यहां वाकिश्य निर्मान किस से करना है यहां पर मंजुशा है न ऊ unique इंको क विल्ए करके आपके इस nueva झालो किस पहां की ऐहां पर लीचे लिखे हुए है आप इस पार्ट को निकालो, किस पार्ट में है ये मैंने ही बता रहा आपको, आप खुद अपने पार्ट में से इस question को निकालो, जिसमें फिफ्ट सिक्स question आपको ये दिखेगा, और इसको अच्छे से learn कर लो, ठीक है, ये आपको exam में आने वाला, अब पढ़ते हैं, आगे कुछ और question देखते हैं, जैसे ये लिखा है ये भी हमने पढ़ा था, कि एक वचन का बहुचन का बहुचन करना है, और बहुचन का लिखा है ये ब्लूपरिंट में लिखा हुआ साफ़ साफ़ कहां लिखा है ये वाला ब्लू प्रेंट में साथवा नंबर वाला कॉस्चन ठीक है ये हमने देखा लगवा कि एक ही कॉस्चन है कुछ इस तरह का अब एशा का उन्होंने बताया कि एते होता तो साह का बहुवचन लिखना तो क्या होगा साताउ ते होता है ठीक है उसे देखा है तौम का तौम एक वचन है ना तो इसका बहुवचन लिखना है बहुवचन क्या हो जाएगा तौम यूवाम यूयम है ना उस तरह से ताह बहुवचन है तो इसका एक वचन क्या हो जाएगा सा, यहां नीचे में सारे जवाब लिखे हुए है, ठीक है, ता सा, यू, यू, मेशा, गुश्मा, कमा मतद, क्लियर, यह भी समझ में आ गया, यह बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है, एक ही तरह का ऐसा कोश्चन है, अब देखो लिखा है, श्लोकों के अंश्चों को जोड़ो यह करिशिका करमविरा से आया हुआ है, करिशिका करमविरा पाट निकालो, वहां पर आपको यह वाला कोश्चन है, श्लोकों के अंश्चों को आपने जोड़ना है, जिस तरह से भी आपको क्लास में जोड़के बताया हुए, उसी तरह से आपने इनको जोड़ना है, ठीक ह यह आंस्वर हैं सारे जो इसको मैच करने के बाद निकलते हैं ठीक है इस पार्ट को निकालो और इसमें से इसको आप करो ठीक है अब करिशिका करम वीरा में कुछ और भी क्वेश्चिन होंगे जो इंपोर्टन्ट है एक्जाम के लिए उन में तो एक है आमत्वा ना वाला ठ से उसे पर्याइवाची पर्याइवाची का मतलब होता समानार्थक सेम मेनिंग बताने वाले शब्द है ना तो वैसे वसनानी नी आरांत में वस्तरानी आरांत सूर्या हा सूर्या को रवी कहेंगे यहां विसर गए यहां विसर गए तरिशा आरांत में यहां पर भी आरा प प्रित्वी तो ये आपको बहुत tricky way से भी आप इसको कर सकते हैं ट्रिक लगाके भी आप इसको use कर सकते हैं वैसे ही यह विलोम शब्द अपने बताने तो सुखम का विलोम क्या होगा अभी थोड़ी दिर पहले बताया था मैंने आपको ठीक है कमेंट विलोम शब्द इसी पार्ट में है क्रिशिका करम फिरा में अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे अब है ये दश्मा दुम्मसी पार्ट है इसमें से कुछ क्वेश्चन है इसमें भी सबसे पहला थर्ड नमबर वाला क्वेश्चन है जिसमें आपने टिक और क्रॉस वाला लग परोशन ये भी है इसको भी आप दुम्मसी पार्ट में से याद कर लो अच्चे से यहां नीचे में आंस्वर भी लखे हुएं आंस्वर को भी आप यहां देख सकते हो स्क्रीन को पॉस करो पॉस करके आप इसको आच्छे से देख लो ठीक है अपनी बुक खोल के रखो सबसे पहले में क्या है? गिंती ही बतानी है अपने पिक्चर को देख करके समझ गई होंगे चलिए बढ़ते हैं अब उसके बाद है हमारा एक कोशिन तो ये वला है ठीक है रागव मादब में है शायद ये हाँ विमान यान अमरे छेया मा इस पार्ट से है तो यहाँ पी आपने क्या करना है तृतिया अमबुद माला भी ही है ना तो ठीक है डन ये भी कोशिन आप कर लीजिए विमान यान अमरे छेया मा से आप उसके बाद बढ़ते हैं इसमें आपको लिखा हुआ है कि आपको बिवक्ती समुचित पदेर एक स्थान आनी पूरे है एक स्थान वाला कोश्चन आई ठीक है इ आपको आपने भूक में कर रखा है बच्चो तो भूक से इस क्षेन को भी अच्छे से कर लो ठीक है बानू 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 बाहा दित्या बतानी है आपने किसकी गुरू शब्द के घुरुम घुरु घुरुन दै यह भी हो गया अब आपको कुछ ओर क्वेश्चन से चंद्रह चंद्रह का प्रयाई वाची क्या हो सकता है निशा कर रहा ये तीन नंबर है ना दो नंबर पर भीमले भीमले का जाएगा निरमले है ना उसी तरह से चंद्रह के लिए हो जाएगा निशा कर रहा तीन नंबर चार नंबर ये हो गया सूर्या सूर्या के लिए हो ज जलदा ठेक है ये परियाईवाची थे अब हम बढ़ते हैं आगे इसी पार्ट में कुछ और भी इस तरह का क्वेश्चन है जिसे लिखा है अधोलिकतानां पदानां समुचिताना अर्थान मेलेत इनका जो सही आर्थ है उनसके साथ मिलाना है सही आर्थ मतलब परियाईवाच सथिक्व के लिए श्री घर लिए ही तरह किसमा धन ऑर्थ ही म्योगति दिया करें सन्सгли गया स्थिक्वाच इस पार्ट तयाना आर्थ मोगत्तिन विलोम पदम चित वाले इसका विलोम शब्द बताना चतूर जिसको चालाग कहते हैं तो उसका मूर्ख होगा है ना उस तरह से आने तुम आ रहा है अंतम है तो नेतुम हो जाएगा प्रभीशति प्रभीशति के लिए निर्गचति निर्गच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् लेकिन अव्वे आपने भरने हैं, तो अव्वे वाला भी एक क्वेश्चन था ना, किसमें ब्लूपरिंट में देखो, यहां एट्थ नमबर क्वेश्चन लिखा न, अव्वे बदम, अव्वे बदम बाला यह क्वेश्चन बहुत इंपोर्टन्ट हो जाता है, क्योंकि एक ह तो बालका हा, बालका, चालिक ना, किड़ा चेतरे की डंती, मेगा उच्चेगर जनती, यहां डैश है न, मेगा उच्चेगर जनती, बता हंसा इव, क्या जाएगा यहां पर इव, सत्यम एव जायेते, यह हर बार आया हुए, इसलिए आप इसको अच्छ से लर्न कर लो, आ भी हो गया, अब थोड़ा सा और देख लेते हैं जरा, यह है हमारे पास निर्देश के अनुसरा लकार परिवर्तनम कुरुता, यह कोश्चन भी बच्चो अपने आप में एक अलग ही कोश्चन है, इसको भी आप अच्छ से लर्न कर लो, देखो यहां है, किसमें हैं यह, को परिश्रमी के लिए परिश्रमी लिखा, आसीद की जगा पे अस्ती लिख दिया, लकार परिवर्तन कर दिया, लटलकार में लिखना था, परिवर्तन कर दिया, वैसे आहम शिक्षकाय धनम दास्यामी, क्योंकि लिटलकार में लिखने के लिए बोला है, क्वेश्चन तो सार और देखते हैं कि क्या कोई और और भी है question या इतने ही है फिलकुल बस इतने ही है यह last question था जिसको हमने complete कर लिया तो यह blue brand की वीडियो आपके लिए बहुत important है इन सब questions को आप learn करेंगे तो आपका 50% तो अभी का भी ही तयार हो गया ठीक है अब आपके लिए जो passage हैं वो कहा कहां से आएंगी इसके लिए आपको chapter number 8 से लेकर के chapter number आहा आहा तक जो भी chapter है उनको अच्छे से पढ़ना है तबी आपको आएगा ठीक है कहां से लेकर कहां तक पढ़ना आपको आपको यह श्ले बस दिया वो ठीक है chapter number 8-39 सबका से chapter 14 तक इनके बीच में जो भी chapter हैं श्लो इस वाले उन दोनों को अच्छे से learn कर लो तो आपको आजाएगा देखो इस चैनल पर प्ले लिस्ट में जाओगे न अब प्ले लिस्ट में तो प्ले लिस्ट में आपको एक्जाम कैप्शूल करके इस तरह से एक वीडियो का पूरा सेट होगा जिसमें 5-7 वीडियो होगी कटी वह अगर आप देख लेंगे तो आपके एक्जाम की तयारी बहुत अच्छे से होगी और भी क्वेश्टन पेपर की रिगार्डिंग कुछ वीडियो हैं सेशन एंडिंग एक्जाम के क्वेश्टन पेपर भी हैं उनको भी आप देखो उनसे भी तयारी करो आपका जो हुट साइब गिव क्वेश्टन पेपर है वो सिंस्टी मार्क्स होगा सिंस्टी मार्कस आपके आ जाएंगे तो अच्छा होगा और आपके बहुत प्हुत प्यार प्यारे मार्क्स होंगे ठीक है मिलते हैं एक नए वीडियो में